असलाम लेकुम दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूँ आप सबी लोग अच्छे होंगे आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे यूटीब चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दे बिल आइकोन प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जल से जल मिल जाए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दे आज मैं जो टॉपिक बोलने वाली हूँ वो बहुत अच्छी टॉपिक है वो सुनकर आप लोग को भी बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि मैं बोलने वाली हूँ जन्नत की मिट्टी के बारे में तो आप शुरू करती हूँ आज का वीडियो जन्नत की मिट्टी, मा की सक्सियत और मा का रुत्बा क्या है एक देहाती ने गाड़े मिट्टी से अपना घर बनाया घर में इस से चोटी साथ मुसलो की मस्जिद बनाई क्यूंकि इसके साथ बेटे थे तामीर मुकमल हुई तो उसने बेटो को बुलाया और कहा कि मैं चाहता हूँ कि मस्जिद की लिपाई जन्नत की मिट्टी से की जाए तुम सब भाई जाओ और जन्नत की मिट्टी तलास करके लाओ बेटे परिशान हो गए कि जन्नत की मिट्टी कहां से लाए बाप का हुकून था बेटे ढूनने निकल खड़े हुए जबके सबसे चोटा बेटा और सात्वा नंबर का बेटा बहुत बीमार था वो घर पे ही रह गया भाई साम को सब थके हारे खाली हाथ घर लोटे तो क्या देखते है चोटा भाई बोरी में मिट्टी भर के बैठा है बाप ने पूछा बेटे तुझे जन्नत की मिट्टी कहां से मिली बेटे ने कहा सारा दिन मा के पीछे पीछे फिरता रहा जहां जहां वो कदम रखती रही वहां वहां से मिट्टी उठा उठा कर जमा करता रहा वही मिट्टी है दोस्तों मा का क्या रुत्बा है क्या सक्सियत है आप लोग को मेरी इस वीडियो में समझ में आ गया होगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये है तो जल से जल सब्सक्राइब कर दे मैं मजीद अच्छी अच्छी वीडियो आप लों के लिए बनाऊंगी और अपने दुआओं में याद रखिएगा तब तक के लिए अल्ला हाफिज